नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन आज हम करने जा रहे हैं। इसका प्रश्न पहला जो है बच्चों, यह आपके सिलेबस में अब नहीं है, इसलिए पहले प्रश्न को आपने नहीं करना है। दूसरा प्रश्न प्रश्न एक में दिए। अब आप बोलोगे कि पहला प्रश्न तो है नहीं, फिर एक, कोई बात नहीं, पहला प्रश्न नहीं है, लेकिन उसका एक और तरीका है, वो हमारे सिलेबस में है, इसलिए हम इसे करेंगे। प्रश्न एक में दिए द्विघात समीकरणों का मूल द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए। देखिए, हमें यहाँ पर एक समीकरण दी गई है, दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो। हमें द्विघात सूत्र के अनुसार इस समीकरण के मूल ज्ञात करने हैं। आइए देखते हैं, समीकरण के मूल होंगे माइनस बी एक्स बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए। यही हमने द्विघात सूत्र में सीखा। तो देखिए x बराबर माइनस बी, देखो b कितना है, हम यहाँ पे इसको a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो, ये हमारी स्टैंडर्ड समीकरण होती है, इसके साथ इसको मिलाएंगे तो ए किसके बराबर आएगा, देखो एक्स स्क्वायर के साथ है ए, एक्स स्क्वायर के साथ है दो, तो ए आ गया दो के बराबर। यहाँ है x के साथ b, यहाँ x के साथ है माइनस सात, इसका मतलब b होगा माइनस सात। इसी प्रकार से बिना एक्स वाई वाली रकम है c, यह बराबर होगी तीन के, तो a बराबर दो, b बराबर माइनस सात और c बराबर तीन हमारे पास आया है। हम इसे इस फार्मूले में द्विघात सूत्र में इसका प्रयोग करेंगे। देखिए ये माइनस का निशान यहाँ था, माइनस लिखा, आगे है b, b किसके बराबर है माइनस सात के, तो यहाँ आ जाएगा माइनस सात, यहाँ लग जाएगी ब्रैकेट ताकि ये दो निशान अलग अलग हो जाएं। आगे है प्लस माइनस, मैंने आपको पहले भी द्विघात सूत्र वाले वीडियो में समझाया था, प्लस माइनस का मतलब है आगे चल के हम एक बार प्लस लेंगे और एक बार माइनस लेंगे। आगे है हमारे पास अंडर रूट, ये अंडर रूट पूरे के ऊपर है। आगे है बी स्क्वायर, बी कितना है देखो माइनस सात, तो बी का स्क्वायर यानी माइनस सात का square minus minus four into a, a कितना है बच्चों दो, इंटू सी, सी कितना है तीन, ये पूरे के ऊपर रूट बटा दो ए, दो गुना ए, ए कितना है दो, इसे हमने हल करना है। ठीक है बच्चों, बराबर बटा दो दूनी चार, तो मैंने नीचे चार पहले ही लिख दिया है। देखिए ये बन गया माइनस इंटू माइनस प्लस सात, माइनस इंटू माइनस सात प्लस सात, आगे है प्लस माइनस प्लस माइनस, आगे है रूट, माइनस का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर हो जाएगा सात साते उनचास, माइनस तो माइनस, तीन दूनी छः, छः चौके चौबीस, ये आ गया हमारे पास। अब इसे हम आगे हल करेंगे, सात प्लस माइनस अंडर रूट, नौ में से चार निकाले पाँच, चार में से दो निकाले दो, तो ये उनचास में से चौबीस माइनस करके हमारे पास आ गया पच्चीस बटा चार। ठीक है बच्चों, अगले स्टेप में सात प्लस माइनस पच्चीस का रूट कितना होगा बेटा? पच्चीस का रूट होता है पाँच, होता है ना, पाँच पाँच पच्चीस, तो पच्चीस का रूट होता है पाँच, ठीक है, बटा चार। अब हमें क्या करना है बच्चों, हमने कहा था यहाँ प्लस माइनस है तो एक बार प्लस लेंगे और एक बार माइनस। तो देखिए एक बार मैंने प्लस ले लिया तो ये बन गया सात प्लस पाँच बटा चार, और एक बार मैंने ले लिया माइनस, यानी सात माइनस पाँच बटा चार। इन दोनों को हम आगे हल करेंगे। x बराबर सात पाँच बारह बटा चार, और यहाँ आ गया सात में से पाँच माइनस कर दिया दो बटा चार। आइए हम इन्हें हल करते हैं। देखिए चार के पहाड़े में बारह कट गया, चार तीय बारह, दो बटा चार दो के पहाड़े में कट जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार। तो देखिए यहाँ x किसके बराबर आया, चार से बारह कट के तीन बचा था तो x आ गया तीन के बराबर। यहाँ पर x आया है, ऊपर एक है नीचे दो, यानी एक बटा दो के बराबर। तो इस तरीके से हमारे पास x का एक मान आया है तीन और x का दूसरा मान आया है एक बटा दो। हमें क्या निकालना था, द्विघाती सूत्र का उपयोग करके द्विघात समीकरणों के मूल निकालने थे। द्विघात समीकरण के मूल का मतलब होता है ये समीकरण x में है तो x की वैल्यूज, y में होती तो y की वैल्यूज। देखिए हमने द्विघात सूत्र लगाया, द्विघात सूत्र था minus b plus minus under root, ये फार्मूला आपको बेटा याद रखना है, b square minus four a c बटा टू ए। इस द्विघात सूत्र का प्रयोग किया, आगे से आगे हमने हल किया, जहां पे प्लस माइनस चार और आगे आ गया या प्लस माइनस आ गया, अगले स्टेप में इसको एक बार प्लस और एक बार माइनस लेना है। लेना तभी है जब ये रूट से अलग हो जाए, सॉल्व हो जाए उसके बाद। तो एक बार प्लस लेने से हमारे पास आ गई x की वैल्यू तीन, एक बार माइनस लेने से x की वैल्यू आ गई एक बटा दो। तो ये x बराबर तीन और x बटा दो, ये दोनों ही दी गई समीकरण के मूल हैं। तो हमने द्विघात सूत्र से इस समीकरण के दो मूल निकाले हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर समझ आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।